Preview, preview.
पीड़ित परिवार के साथ में अपनी टीम के साथ थाना मुजेसर पहुँचे हैं, क्या कुछ मामला है और कब की घटना है, एक बार जरा वो बताएँ।
सबसे पहले तो हरिकिशन जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि पूरे देश में जहाँ कहीं भी दलित और गरीब पर अत्याचार होता है उस आवाज़ को आप बुलंद करते हैं, पूरे देश में हमारी आवाज़ को बुलंद करते हैं। आपके आ, आ, बुलंद करने की आवाज़ से हमारे भी हौसले बुलंद होते हैं। ये मामला है होली का। होली पे ये सरूरपुर इंडस्ट्रियल एरिया है, यहाँ पर एक कॉलोनी है दुर्गा कॉलोनी। यहाँ पर दलित परिवार और भी दूसरी अन्य जातियों के लोग भी रहते हैं। वहाँ होली पर किसी बात को लेकर झगड़ा हुआ और हमारे दलित परिवार के ऊपर हमला किया जाता है जानलेवा, उनकी काफ़ी चोटें आती हैं। मामला पुलिस में पहुंचता है और पुलिस उन्हें मौका देती है अपराधियों को कि जाओ और कंप्रोमाइज़ करके दो दिन बाद आ जाओ।
अच्छा।
और इसका फ़ायदा उठाते हुए वो लोग कि ऐसे नहीं तो ऐसे ऐसे ही, जब बिटिया हमारी शाम को घूम घर से बाहर निकल के कोई सामान वामान लेने के लिए जा रही है तो अपराधियों ने रास्ते में उसे पकड़ के उसके साथ इतनी बदतमीजी की है, इतना छेड़छाड़ की, इतना टॉर्चर किया है कि शाम को जब वो घर में शिकायत करती है घर लौट के कि मेरे साथ ऐसा हुआ है, तो घर वाले भी बेचारे गरीब, वो कहने लगे पुलिस में बेटा कंप्लेंट है, देखो कार्रवाई हो जाएगी। वो कहती है ना घर में कुछ लोग मदद कर पाएंगे मेरी, ना पुलिस करेगी, मैं जीवन लीला समाप्त कर लेती हूँ। और उस बेचारे ने सुसाइड कर लिया है। और ये लोग कह रहे हैं कि नहीं जी कुछ कमेंट्स कमेंट्स से कोई भी व्यक्ति या कोई भी लड़की, कोई भी बिटिया अपनी जान को नहीं गंवाएगी। उसके साथ ऐसा गंदा व्यवहार किया गया है जो वो लोगों को बताने में भी संकोच कर रही थी और अपनी उसने जीवन लीला समाप्त कर ली। 22 तारीख को उसने सुसाइड किया है और मैं खुद मौके पर था। मैंने ACP साहब से बात की तो उन्होंने कहा जी मैंने एस सी एक्ट में और ये धारा लगा के मैंने मुकदमा दर्ज कर दिया है, मुझे थोड़ा जांच करने दीजिए। मैंने तब भी कहा था कि क्या जब भी दलित समुदाय की बारी आती है न्याय मांगने की तो अब प्रदेश की पुलिस केवल एक ही बहाना ढूंढ लेती है कि हम जांच कर रहे हैं, हम जांच कर रहे हैं। तो ये जांचें सिर्फ हमारे लिए ही होंगी, लेकिन हमारे ऊपर जब भी कोई झूठा भी आरोप लग जाए तो इमीडिएट पुलिस जाती है और लाठी डंडे से पीटते हुए हमें घसीटते हुए लेकर के जाती है, थाने में बंद कर देती है। आज दसवां दिन है, ACP साहब ने कोई हमें रिजल्ट नहीं दिया, फरीदाबाद पुलिस ने कोई रिजल्ट नहीं दिया। तो मैं आज सीपी साहब का घेराव करने के लिए जा रहा था। मैं रात ही मैसेज डाला था नौ बजे, और जब मैसेज गया तो सवेरे से इनके कॉल पे कॉल आ रहे हैं मेरे पास, सीआईडी के भी आ रहे हैं और भी अन्य अधिकारियों के भी आ रहे हैं। फिर ACP साहब के कॉल आए कि प्लीज़ वहाँ मत जाइए, मैं हूँ बैठा हूँ, आज आप मेरे से मिलिए, और मैंने दो अपराधी पकड़ लिए हैं। मैं इनकी बात को मान के यहाँ पे आया हूँ। आज इन्होंने दो अपराधी पकड़े हुए दिखाए हैं और परिवार के लोगों से उनकी तफ्तीश करा दी गई है कि वही लोग हैं। अब इन्होंने सात दिन का टाइम मांगा है और बाकी के अपराधियों को पकड़ने के लिए। हमने कहा है कि अगर सात दिन नहीं हुए तो आठवें दिन हम सड़कों पर उतरेंगे न्याय मांगने के लिए। फिर आप हमें रोकना भी चाहेंगे तो हम रुकेंगे नहीं, क्योंकि हम अपने बहुजन समाज की बहन बेटियों की लाशें उठाने के लिए पैदा नहीं हुए हैं। हम लाशें गिराने भी जानते हैं, सिर्फ रुके हुए हैं तो इस वजह से क्योंकि हम संविधान को मानने वाले लोग हैं। संविधान के न्याय की हमें उम्मीद है कि संविधान के द्वारा ही हमें न्याय मिलेगा, क्योंकि गरीब के लिए और अमीर के लिए दो ही जगह हैं, थाने में और कोर्ट में। अगर सारे जांचें थानों में ही हो जानी है तो कोर्ट में ताला लगा दीजिए, कोर्ट की ज़रूरत ही नहीं है। और जब कोर्ट में न्याय मिलना है तो आप अपना काम कीजिए, जो कंप्लेंटर ने कंप्लेंट की है न्याय मांगने के लिए उसे कोर्ट में पहुंचाइए, कोर्ट में साबित होगा कौन दोषी है कौन निर्दोष है। अगर शिकायत झूठी है तो मुकदमा दर्ज करवाइए, कौन मना करता है। ये मामला है सर।
कुछ लोगों ने चौकी इंचार्ज पे भी गंभीर आरोप लगाए हैं, तो क्या मानते हैं आप कि अगर जो चौकी इंचार्ज अगर वो घटना को लेकर सक्रिय होते तो इस तरह की घटनाक्रम नहीं होता?
हाँ, मैंने अभी भी कहा था ACP साहब से कि अगर आपने होली वाले दिन की शिकायत पर कार्रवाई करके उनको अंदर बिठा दिया होता, जेल पहुंचा दिया होता, तो आज हमारी बेटी जिंदा होती। सिर्फ पुलिस की लापरवाही से। अब उसमें जो आरोप लगा रहे हैं पैसे का, लेन देन का, घूसखोरी का, तो कंप्लेंट इन लोगों ने लिखित में दी है, अभी ACP ने मांगी है और देखते हैं वो क्या कार्रवाई करते हैं।
कितने साल की बेटी है?
सोलह, केवल मात्र सोलह साल की, आठवीं पढ़ती थी बेटिया।
आरोपी कितने हैं?
आरोपी पांच हैं और सारे बालिग हैं।
और सुनने में आ रहा है कि दो लोगों की आज गिरफ्तारी हो चुकी है आपके इस यहाँ आने की खबर के बाद, ऐसा सुनने में आ रहा है।
जी जी जी, हम अब कब से की है गिरफ्तारी ये पता नहीं है, लेकिन जैसे ही मैं एसी सीपी ऑफिस पहुंचने वाला था तो इतने में ही मेरे पास फ़ोन आता है ACP साहब का कि जी मैंने दो अपराधी अरेस्ट कर लिए हैं सवेरे, एक बार उनके आ, देख लीजिए, उनको पहचान लीजिए, अगर शनाख्त कर लेंगे आप तो उसके बाद में बाकी के अपराधी पकड़ लूँगा। आपसे रिक्वेस्ट है कि आप सीपी साहब के पास न जाके मेरे से मिलिए।
सर, प्रशासन की लापरवाही तो साफ साफ दिख रही है इस केस में, और और भी फरीदाबाद में कई सारी घटनाएं हुई हैं होली के दिन में जो है, तो अब सात दिन का शायद आपको आश्वासन दिया गया है कि सात दिन में जो है वो गिरफ्तारियां हो जाएंगी बाकी आरोपियों की। सात दिन के बाद भी यदि आरोपियों की गिरफ्तारी नहीं होती है, उसके बाद फिर Bheem Army का एक्शन क्या होगा?
Bheem Army सड़कों पर लड़ सकती है, संसद में तो है नहीं, सदन में नहीं है। हम तो सड़कों पर लड़के न्याय मांग सकते हैं। इस भारत के लोगों को ये दिखाएंगे कि हम भारत के मूल निवासी, इस देश को हम बनाने वाले लोग हैं, हमारा अपना देश है और हमारे ऊपर ये अत्याचार हो रहा है और पुलिस हमारे साथ अंग्रेजों जैसा व्यवहार कर रही है जो शायद अंग्रेजों की सरकारों ने भी नहीं किया था। सड़कों पर लड़ाई लड़ेंगे।
ठीक है सर, आ, किस तरह से देख रहे हैं आप लगातार होली के दिन की अगर बात करें तो तीन चार घटनाएं तो हमारे ही संज्ञान में है, तो किस तरह से देख रहे हैं कि इस एक विशेष जाति को ही टारगेट करके क्या इस तरह की घटनाओं को अंजाम दिया जा रहा है?
देखिए, सबसे पहले आपका धन्यवाद। जिस तरीके से देश में भाई चंद्रशेखर आज़ाद जी के नेतृत्व में ये बहुजन समाज जागरूक हो रहा है और उन लोगों को ये बातें हजम नहीं हो रही हैं, इसलिए वो इस समाज को दबाने के लिए आए दिन ये अत्याचार करते हैं। बस
कैसे अंकुश लगेगा इन सब चीज़ों पर?
इन सब चीज़ों पर संविधान के दायरे में रह के अभी तक Bheem Army न्याय की गुहार लगा रही है और अगर हम लोग बुद्ध को मानते हैं और युद्ध को मानते हैं।
दो हज़ार अठारह सौ अठारह में भी हमने दिखाया। अगर या तो प्रशासन सुधर जाए, अगर प्रशासन नहीं सुधरेगा तो फिर हम अपने हाथों से न्याय देने के लिए मजबूर होंगे।
दस से बारह दिन हो गए और अभी भी जो है गिरफ्तारी के लिए भी धरना देना पड़ रहा है यहाँ।
देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको बहुत बहुत धन्यवाद, आभार करूँगा कि जो आप बहुजनों की आवाज़ उठाते हैं। और दूसरा ये, जैसे मेरी संज्ञान में आया था, ये मुजेसर वाला जो मैटर है, एक नाबालिगा बेटी ने जो जो सुसाइड किया है, इसमें जहाँ तक जो साफ दिखाई दे रहा है, इसमें पुलिस पुलिस प्रशासन की लापरवाही है, बिल्कुल लापरवाही रही है, जो कि इन्होंने पहले एक शिकायत दी थी जिस पे थाना अध्यक्ष ने कार्रवाई ना करते हुए आरोपियों को ढील बरती है, जिन्होंने इस इसको अंजाम बिल्कुल जो सुनने में आया पाँच लाख तक का भी समझौते का उनका जवाब आया कि जो पुलिस के जो थाना अध्यक्ष है उन्होंने पाँच लाख तक का लिया है, लेकिन ये मेरे पास अभी कोई लिखतम के सामने नहीं है कि उन्होंने पाँच लाख रुपए लिए या नहीं लिए, जो सुनने में आया जो वो है।
लापरवाही रही है। समझौते का भी दबाव बनाया था पुलिस ने, ऐसा कुछ सुनने में आया।
इसमें पूरी पूरी पुलिस की लापरवाही रही है, जिसमें जो गुंडे तबके लोग हैं उन्होंने बेटी को इतना प्रताड़ित किया कि बेटी ने हरासमेंट होकर सुसाइड किया है। और आज जो है हमारे हरियाणा प्रदेश उपाध्यक्ष का हमको मैसेज आया था कि आज सीपी साहब का घेराव करना है, उसमें ही हमें उनको ACP साहब का फ़ोन आया था कि दो आरोपी को हम लोगों ने अरेस्ट कर लिया है, आप सीपी ऑफिस ना जाके एक बार ACP आप मेरे ऑफिस में मिल लें। हम लोग यहाँ पर आए हैं तो ACP साहब हमने अभी आश्वासन दिया कि जी मुझे सात दिन का टाइम दिया जाए, मैं सात दिन में जो तीन आरोपी हैं मैं उनको अरेस्ट कर लूँगा। और हम आपके न्यूज़ चैनल के माध्यम से ये प्रशासन को ये चेतावनी देना चाहते हैं, अगर पाँच दिन में आरोपी अरेस्ट नहीं हुए ना तो हम ACP थाने का ना वो घेरा बंद कर देंगे, इनका सांस लेना बंद कर देंगे। अगर हमारे दलितों पे या S C B C O B C पे जो भी आरोप ये जो चल रहे हैं ना घटनाक्रम चल रहे हैं, इनको बंद कर देंगे।